कैंसर ये एक ऐसा रोग है ना तो जिसका पूरा इलाज है और ना तो इसका सही कारण हम जानते हैं लेकिन गौर करें किसी भी मनुश्यों को कैंसर होने से पहले उसके सरीर उसको कुछ संकित जरूर देता है और इन संकेतों को नजर अंदास करना आपके लिए घातक साबित हो सकता है तो कैंसर के इन संकेतों को जानने से पहले और हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले कैंसर होने से पहले का पहला संकेत अंतों की समस्या अंतों की समस्या कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है और किसी को भी हो सकती है इतनी साधारण की हम बड़ी आसानी से नजर अंदास कर देते हैं लेकिन अगर ये बार-बार और भरी मात्रा में हमें परेशन करने लगे, तो ये काफी हद तक कोलोन या कोलोरेक्टल कैंसर की शुरुवात का संकेत हो सकता है. इसके अलावा बहुत दारेरिया, अपचर और ज्यादा गैस या पेट का दर्ग भी होता रहेगा, ऐसा होने पे भी अपनी तुरन जाच करवा लेना लाबदयक साबित हो सकता है, क्योंकि कैंसर का पहले-पहले स्टेज में ही पता लगने पे कैंसर को आप जर से मिटा भी सकत अगर आपको बहुत ज्यादा भरी मात्र होता है तो चाइद यह और अगर मुथ्रों में बहुत ज्यादा खून बहने लगे तो यह प्रोस्तृट कैंसर का लक्षन है, महिलाओं में मासिक चक्रा के बाद भी अगर खून बहने लगे तो यह साधरन नहीं है, उन्हें इसकी तुरन जाज करानी चाहिए रात को बहुत अधिक पसीना निकलना अगर आपको रात को सोते वक्त बहुत ज़्यदा पसीना निकलता है तो यह किसी दवाय का रियाक्शन या शरीर में पल रहे किसी इंफेक्शन का संकेत है और यह अगर कई हफ्तों तक जारी रहे तो जाज करना जरूरी है यह बहुत सारे प्रकार की कैंसर की शिरुवात लक्षन का संकेत है काम करते वक्त सही ठंक से अगर हम नहीं बैटे तो कम, पीट और उसके आस पास के जगर दर्थ करने लगती है कोलोरेक्टल और प्रोस्टिट कैंसर का संकेत है आप बिना किसी वज़े के बहुत ज़्यादा थकावट महसूस करने लगते है यह भी कैंसर से जुड़ा हुआ संकेत है इसे नजरिंदर्स ना करे और अपने डॉक्टर को तुरन संपर्ट करे वो इसकी चार्ज करके कैंसर के अर्ली डिटेक्शन में आपका सही मार्ग दर्शन कर पाएंगे वज़न का अचानक से कम होना अगर बिना वज़न आपका वज़न तेजी से 4 या 5 किलो से बिना किसी डायेट या एक्सरसाइस से कम हो रहा है आपको खाना खाने की इच्छा नहीं हो रही है या आप ज्यादा खाना खा ही नहीं पा रहे है तो दोस्तों इन संकितों को नजर अंदस ना करें ये कैंसर की शुरुवाती लक्षन है सर्दी, खासी होना एक आम बात है और जुम्रपान करने वालों को तो खासी होती रहती है पर बिना किसी वज़े से लगातार खासी होना चिंताखा विशे है ये बहुत एक लंग कैंसर की शुरुवात है कभी-कभी खासी के साथ खौन भी निकलता है और गले में दर्थ मैसूस होता है जिससे खाना-खाने में भी दिक्कत होती है ऐसे लक्षन देखते ही अब डॉक्टर से संपर्ग जरूर करे सीने में जलन और अपच की समस्या सीने में जनर या साधारन रूप से जिसे acidity कहा जाता है यह आम बात है यह ज्यादा खाने वालों को या मसालादार खाने वालों के लिए बड़ी आम बात है पर अगर यह रगतार होते रहते है तो यह परेशानी वाली बात है जिसकी कोई खास वजय भी नहीं है तो cancer का और शुरूआत में कैंसर की जाज करने पर कैंसर का हल मिल जाता है और आप कैंसर से बच सकते हैं किया आप इन संकत्यों के अलावा और भी कुछ ज़रूरी बातें कैंसर से जुड़ी जानते हैं तो हमारे कमेंट सेक्षिन में ज़रूर लिखें आपको अगर यह वीडियो पस